दोस्तों आज आपको मैं दिखाता हूं कि छट पे खेती कैसे की जा सकती है अपने घर पे हम कैसे अच्छी शुद्र शाकारी सब्जिया बोल सकते कम जहें के अंदर यह देखिए एक प्लास्टिकी कैन है कैसे इसका इस्तमाल करके हमने धनिया बोल रखा है यह कमला है इसमें कैसे अमरूद का पेड़ और यह मेथी बो रखी है यह एक ड्राम बोलते हैं इस पर अपनी लोकल भाशा में इसको यह खराब था तो इसके अंदर मिट्टी डाल के कैसे पालक लगा रखी है यह बड़ी मतलब शुद्ध है इसमें कोई भी कैमिकल नहीं डाला हुआ है और इसमें अपना देशी खाद यूज किया जाता है जैसे गायें का गोबर हो गया यह सब और देखिए यह तसला बोलते हैं इसको और इसमें देखिए कितने प्रकार के पेड़ लगा रखे हमने यह मिर्ची का पेड़ है इसके अंदर गमला देखिए तो आप भी अपने घर पे ऐसी खेती कर सकते हैं जिससे आपको भी अपनी शुद्ध शाकारी सब्जय मिल सके यह देखिए मिर्ची भी लगी हुई है आप देख सकते हैं इसमें कोई खर्च नहीं कुछ नहीं है आपको बस अपने घर पर जो फालतुगा समाल है उसका इस्तमाल करके उसको यूज करना है बस थेंक यू दोस्तों